आज दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज अपनी यात्रा के लिए रवाना होगा। तो आज के इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि यह रिवर क्रूज कितना लंबा है, यह कहां से कहां तक यात्रा करेगा और इसकी यात्रा में कितना समय लगेगा और पर डे का लगभग कितना खर्चा आ पाएगा और इसमें टोटल कैपेसिटी कितने पैसेंजर्स की है और अभी फ़िलहाल जो शुरुआती यात्रा होगी उसमें कहाँ के यात्री इसमें ट्रेवल करेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि जो ये रिवर क्रूज है ये दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज है। अब यदि हम इसकी लंबाई की बात करें तो यह लगभग 62 मीटर लंबा है और इसकी यदि हम विड्थ की बात करें, ये जो विड्थ है तो ये लगभग है 12 मीटर। और यदि हम इसके ड्राफ्ट की बात करें, ड्राफ्ट मतलब होता है ये वाला हाइट, तो ये लगभग है 1.4 मीटर। इसके अलावा यदि हम कुछ और इस क्रूज के फीचर्स की बात करें तो आप देखें इसमें थ्री डेस्क हैं। थ्री डेस्क मतलब इसमें आप देखें एक ये हो गया, एक ये है, एक अपर हो गया। फिर 18 सूट्स ऑन द बोर्ड है जहाँ पे अलग अलग आपको कमरे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे इसकी जो और कुल कैपेसिटी है पैसेंजर्स की वो है 36 और इसको बनाया गया है अंतारा लग्जरी रिवर क्रूजेस के द्वारा, जो कि ये अभी ये पहला ऐसा रिवर क्रूज है जो भारत की जो स्वदेशी टेक्नोलॉजी है उसके माध्यम से ही पूरी तरीके से इसको बनाया गया है। इसमें यदि अब आप कुछ और फीचर्स की बात करें तो आप देखें ये पॉल्यूशन फ्री मैकेनिज्म पर काम करेगा, नॉइस कंट्रोल टेक्नोलॉजी होगी। इसके अलावा आपको ऐसी सभी सुविधा दी जाएंगी जिससे आपको लग्जरियस महसूस हो और वास्तव में इस क्रूज से जो भी टूरिस्ट यात्रा करने वाले हैं उनकी यात्रा यादगार होने ही वाली है। क्योंकि यदि आप देखें तो ये क्रूज का आउटर लुक है, लेकिन यदि आप इनर लुक की बात करें तो कुछ और ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और डेकोरेटेड आपको देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि इतना लग्जरियस यदि ये क्रूज़ है तो इसकी पर डे की लागत कितनी आने वाली है। तो आप समझिए एक दिन का खर्चा लगभग पच्चीस हज़ार आने वाला है, जो कि ये आम आदमी के लिए पॉसिबल नहीं है। तो सीधी सी बात है, जो रिच लोग होंगे वही इस तरीके की लग्जरियस क्रूज की यात्रा कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि ये कहाँ से कहाँ तक की यात्रा करेगा। तो इसकी शुरुआत हो जाएगी वाराणसी से और इसके बाद ये कई प्लेसेस से होकर गुजरेगा, जैसे पटना हो गया, मुर्शिदाबाद है, कोलकाता है, बरिसाल है, ढाका है, धुबरी है, गुवाहाटी है और इसका लास्ट डेस्टिनेशन होगा डिब्रूगढ़, जो कि असम में है। तो आप यहाँ पास देखें बेसिकली ये भारत की दो बड़ी नदियों जिसमें से एक गंगा है और इस वाले रीजन में आपको ब्रह्मपुत्रा देखने को मिल जाएगा। तो एन डब्ल्यू वन और एन डब्ल्यू टू से तो ये गुजरेगा ही, साथ ही साथ यह लगभग 27 रिवर सिस्टम के माध्यम से ये जो क्रूज़ है वो अपनी यात्रा करेगा। और जो ये कुल यात्रा होगी ये लगभग 3200 किलोमीटर लंबी होगी। और इस पूरी यात्रा को कवर करने के लिए आप समझिए लगभग 51 डेज लग जाएंगे। और यदि आप एक दिन का खर्चा पच्चीस हज़ार लगाएं और 51 डेज का यदि आप टोटल खर्चा देखें तो आपको लगभग 13 लाख का खर्चा एक इस यात्रा के लिए देना पड़ सकता है। और यह रिवर क्रूज लगभग 50 टूरिस्ट स्पॉट्स को कवर करेगा, जिसमें आपको बहुत सी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स देखने को मिल जाएंगी, नेशनल पार्क्स देखने को मिलेंगे, रिवर घाट्स देखने को मिलेंगे और बहुत सी सिटीज़ से होते हुए गुजरेगा। तो जिसमें पटना है, साहिबगंज है, कोलकाता है, ढाका है और गुवाहाटी है। और आप समझिए इसमें जो अभी ये इनॉग्रल वोयाज होगी, मतलब जो अभी ये इस क्रूज की पहली यात्रा होगी, इसमें लगभग 33 फॉरेन टूरिस्ट जा रहे हैं, जिसमें से 32 अकेले स्विट्जरलैंड से हैं और एक टूरिस्ट है जर्मनी से। और ये यात्रा होगी वाराणसी से लेके डिब्रूगढ़ तक। और वाराणसी से लेके डिब्रूगढ़ तक की इस पूरी यात्रा का मैनेजमेंट किया जाएगा Inland Waterways Authority of India के द्वारा। और इस यात्रा के माध्यम से जो भारत की रिच हेरिटेज है उसको दिखाने का प्रयास किया जाएगा, ताकि जो भी टूरिस्ट हैं वो भारत के कल्चर को काफ़ी अच्छे से समझ सकें।